नमस्कार मैं हूँ दीप्ती शर्मा और आज का दिन है बुराई पर अच्छाई की जीत का हमारी पूरी टीम की ओर से मैं आप सभी को आज विज्या तश्मी की शुब कामनाई देती हूँ और स्वागत करती हूँ हमारे इस खास कारिक्रम भाग्यम में और भाग्यम के भी इस सेग्मेंट में जहां पर आप और हम हर रोज औरिकल कार्ड के जरिये जानते हैं कि आज का हमारा दिन कैसा गुजरने वाला है हम ऐसा क्या करें किन बातों को करना अवाइट करें जिससे आज के दिन को हम और भी बहतरीन बना सकते हैं और आप तो जानते हैं कि इसके लिए ह आपको बताना जाऊंगी अगर आपकी डेट ऑफ बर्थ है 27 यानि के 27 तो दो और साथ को जब आप जोडते हैं तो जोड आता है नमबर नौ नो होगा आपका मूलांग और आज की तारिक है 24 अक्टूबर 2023 आज की तारिक 24 दो और 4 को जब जोड़ते हैं तो जोड़ाता है नंबर 6 नंबर 6 के स्वामी होते हैं शुक्र तो आज क्या इंपक्ट पड़ेगा एक से लेकर 9 मूलांग तक के जातकों पर आएए हम जानते हैं आगे बढ़ने से पहले आज मैं आपको एक बहुत विशेश जानकारी देने जा रही हूं क्या आपने कभी शेत्रपाल के बारे में सुना है जब भी हम कोई पूजन करते हैं या जब भी हम भूमी का पूजन कराके वास्तु पूजन कराते हैं तो वहाँ पर भी शेत्रपा में प्रवेश करते हैं तो वहां पर एक इस्थान देवता का जरूर होता है जिने लोग पूझते हैं इस्थानी रूप से पुरानी परंपराओं के रूप से उन्हें कभी रोट चड़ाई जाती है तो खेत में पहली फसल जो होती है वह उन्हें भेट की जाती है तो इस प्र कारे करते हैं यह जहां पर भी आप आकर बसे हैं जब तक कि वहां के शेत्रपाल आपसे प्रसंद नहीं होंगे जोने की स्थानी देवता माना जाता है तब तक आपकी सफलता जो है वह कहते हैं अधर में रहेगी अगर आप पूर्ण रूपेंड सफल होना चाहते हैं तो अप उस एरिया के जितनी भी सोल्स स्पिरिट्स होती हैं वो उन सभी का खयाल रखते हैं दूसरा खेतों का खलियानों का व्रिक्ष आदी का वो खयाल रखते हैं अपनी पूरे समुदाय के लोगों का खयाल रखते हैं एक राजा की भाती साथ ही साथ वो किसी भी प्रकार की नक गाइड कर रहे हैं 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक एक के लिए हमें गाइड किया जा रहा है celebration का काड है कहा जा रहा है आज का दिन बड़ा ही आनंद और celebration के साथ गुजरने वाला है आपको किसी मांगलिक उत्सव में participate भी करना पड़ सकता है परिवार में हसी खुशी का माहौल रहेगा कुल मिला के एनी काइड ऑफ पार्टी और गॉइंग टू अटेंड यह भी हो सकता है पुराने मित्रों से मुलाकात हो सकती है तो आज का जो दिने काम तो आप बिलकुल करेंगे लेकिन काम के साथ साथ आप बहुत ही अच्छे मूड में आज रहने वाले हैं आए जानते हैं मूलांक 2 के लिए हमें परमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं आज 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक 2 के लिए हमको कहा जा रहा है कांशिसनेस का कार्ड है यह कार्ड जो है अगर मैं कहूं तो बहुत इक दृष्टी से तो नहीं लेकिन ओवरॉल एक सोल लेवल पर आके बहुत ही जादा पाफुल कार्ड है कांशिसनेस का अर्थ होता है आपकी जीवन की वास्तिक्ता को समझना हो सकता है कि आप अपने कर्यर को ले इतने ज्यादा डूब गए हो कि उसके सिवा कुछ सूजी ना रहा हो यह हो सथा है आप अपने प्रेमी को लेकर इतना डूब गए हैं यह कोई भी एक टॉपिक तरह उसके उबर आपको फोकस करने करें है और आज का दिन इतना अच्छा है आपके लिए ची ऊंड जो आपको कॉंश्यास आपकी चेतना का विस्तार कर सकती आपको वो knowledge, वो wisdom से आपको connect कर सकती है आपका दिन शुब हो आईए जानते हैं मूलांक 3 के लिए हमें परमात्मा आज क्या guide कर रहे हैं 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक 3 के लिए हमको कहा जा रहा है turning in का card है क्या बात है आज का दिन तो बहुत ही जादा spiritually हाई होने का है मूलांक 3 के जातकों को भी कहा जा रहा है कि बाहर की दुनिया में बहुत भटक लिए बाहर की दुनिया में कहने अगर मैं normally बात करूं तो कहने का रहत है कि आप दूसरों को देख कर कि वो ये कर रहा है वो ये कर रही है देख करना उनकी life में interference करना बंद कीजे अपना mind अपनी energies को वहा लगाना बंद करे और वो पूरा focus खुद के उपर करे आपकी growth आपका career आपकी family कुल मिला के स्वाध्याय करने का दिन है खुद पर ध्यान के इंद्रत करने का दिन है भटकना नहीं है बलकि खुद की energies को अपने लिए ही इस्तमाल करना है आईए जानते हैं मूलांक 4 के लिए हमें परमात्मा आज क्या guide कर रहे है 24 October 2023 के लिए और हमें guide किया जा रहा है कि थोड़ा सा सतर्क रहनी की आवशकता है कोई भी जो नया कार आप आज आरंब कर रहे है उसको उसका R&D जरूर कर ले मताब रिसर्च जरूर कर लें उसके बाद उसके development पर आपको बढ़ना है साथ ही साथ अगर पैसे का investment आ रहा है बलकि उसके बारे में थोड़ी रिसर्च करने तब आगे बढ़ना है आपका दिन शुभू आइए जानते हैं मूलांक पांच के लिए हमें वर्मात्मा आज क्या guide कर रहे है 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक पांच के लिए हमको कहा जा रहा है चेंज का card है आपको कहा जा रहा है कि आज के दिन एक बड़ा परिवर्तन आपकी जिंदगी में आ रहा है और यह जो चेंज है ना यह कहीं ना कहीं आपके जिंदगी के लिए एक बहुत ज़्यादा इंपॉर्टंट चीज साबित हो सकता है कि आपका परिबन में किसी प्रकार का चेंज हो रिलेशन्शिप परकार का चेंज या आपके अपने रहन में बदलावस आपके विचारधारण में बदलावे जो यह चेंज हैना है आपके लिए दिर्ग का लिन अच्छा रहने वाला है आपका दिन शुब्हों आए जानते हैं म olan प Mechanical सर्फ हम से जुद्धन हैं बर्मात्मा हमें आज क्या गाइड कर रहे हैं 24 अक्टूबर 2030 के लिए आज की तारिक का जोड भी है सहे और च्छे मुलांकी हमने बात कर रहे हैं और हमसे कहा जा रहा है माइजर का कार आपको कहा जा रहे आज केदना बहुत ज़्यादा अटाचमेंट में आपको नहीं जीना है बहुत जादा अटाचमेंट का मतलब की प्रोपर्टी पैसा बहुत इक जितनी चीजेरं उन्हें अपको नहीं trafficked परugesार से आपका घ्रयान पाना चाहते हैं और अगर आपका ध्यान अपनी सक्सेश पर होगा तो कहो सकते तो कुल मिलाके हम अपनी ऊर्जाओं को कहां दे रहे हैं अगर हम ऊर्जाओं को रिजल्ट पर देंगे कि मैं सकसे तो यह करूंगी मेरा नाम होगा अरे वो रिजल्ट है लेकिन आपको कहां फोकस करना है उसकी रूट पर आप जब रूट पर काम करेंगे तब जाकर आपको आपको मैजर बनके नहीं रहना है बलकि रूट्स काम करना है वरक आन रूट जिस्से कि आपको फिर आपकी सफलता प्राप्थ हो सके आपका दिन शुभ और जानते हैं मूलांक साथ के लिए हमें परिमात्मा आज क्या गाइड कर रहे हैं 24 अक्टूबर 2023 के लिए हमको कहा जा रहा है flowering का card है कहा जा रहा है आज का दिन आपका बहुत अच्छा है जो भी कुछ आपने नई चीज़ें आरंभ की है उनकी growth का समय है तो कुल मिलाके growth आपकी बिल्कुल सही direction में हो रही है हड़बड़ी ना करें किसी प्रकार की बिल्कि पेशिंद्ली बिल्कुल काम करें बहुत ध 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक आठ के लिए हमको कहा जा रहा है और्डिनेरी ने इसका card है आपको कहा जा रहा है हड़बड़ी ना करें अधिक महत्वा का अंग्शा ना रखें कि मुझे ये भी चाहिए वो भी चाहिए ऐसा होना चाहिए था लेकिन divine क्या कह रहें ज तो आज के दिन आपको अतिमहत्वा कांख्शु नहीं होना है बलकि gratitude में रहना है आपका दिन शुभो आइए जानते हैं मूलांक 9 के लिए हमें परमात्मा आज क्या guide कर रहे हैं आज 24 अक्टूबर 2023 के लिए और मूलांक 8 के लिए हमको कहा जा रहा है letting go का card है किसी भी चीज को पकड़ के नहीं रखना है फिर वो चाहे किसी प्रकार का गुस्सा हो किसी विक्ती के साथ अपनी को लड़ाई जगड़ा हो या फिर कोई relationship में मालीजे आप उलज के रह जाएं किसी एकी बात के ओपर कुल मिला के आपको आज let go करना है लोगों को करना है किसी को माफ़ करना है किसी से माफ़ी मांगा दnaire मत भी गाल जा कर ना साथ-एस लिए यह पी तो इस प्रकार के ने गड़ाई न और वेश história को सब करना है को कुल मिला के यह हर को करना है आपका दिन शुब हो दोस्तों ये ती रीडिंग हमारी एक से लेकर नौ मूलांग तक की हम परमात्मा से प्रार्थना करते हैं आप लोग हमेशा खुश रहें स्वस्त रहें आप सभी का मंगलो एक बार फिर से आप सभी को दशहरे की धेरो शुब कामना है आप सभी के बीतर बैठे परमात्मा को मेरा प्रणाम